नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, रिलेशनशिप से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं, जिसके कारण बहुत सारे जो लोग हैं वो अपने रिलेशनशिप को स्पॉइल कर लेते हैं। जैसे जो नए नए कमिटेड होते हैं या जिनकी इंगेजमेंट होती है, जिनकी शादी होती है या सगाइयाँ होती है, शुरुआत के अंदर जैसे ही कोई पार्टनर है वो अपने Past के बारे में डिस्कस करता है, चाहे वो मेल हो या चाहे फीमेल हो, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स को आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला पॉइंट कि आपको अपने पार्टनर को अपने Past बताने के लिए फोर्स नहीं करना। आपको ज़बरदस्ती फोर्स नहीं करना कि वो उसको मजबूर नहीं करना कि वो अपना Past बताए ही बताए। सबसे पहला पॉइंट तो ये आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है। दूसरा ये पॉइंट कि अगर आपको आपका पार्टनर आपको जितना Past बता देता है उसको वहीं तक रखना है, उसके ऊपर भरोसा करना है। वहां पर ये नहीं करना कि हो सकता है इसने मुझे कुछ बताया नहीं, इसने कुछ मिस कर लिया या इसने कुछ अपने पास में छुपा लिया। जितना उसने बताया उसके ऊपर हमें भरोसा करना। और तीसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमें अपनी तरफ से उस Past को और ज़्यादा कुरेदने की कोशिश नहीं करनी। अक्सर कई लोग मिस्टेक कर देते हैं कि जैसे ही पार्टनर कोई भी Past को डिस्क्लोज करता है तो वो उससे जानता है कि भाई आप, आपका जो Past है वो कहाँ तक था, मतलब आप दोनों आपस में कहाँ तक कमिटेड थे, कहाँ तक एक दूसरे से मिलते थे, खाली आपका जो रिलेशनशिप है वो मिलने तक ही सीमित था या फिर आप कहीं घूमने भी जाते थे या कहीं आप साथ में हैंग आउट भी करते थे या आप फिजिकल भी हुए, फिजिकल भी कहाँ तक हुए, किस किया या फिर प्रॉपर आपके बीच में फिजिकल जो रिलेशनशिप बने, इन सब चीज़ों के बारे में फिर हमारे दिमाग के अंदर थॉट्स आनी स्टार्ट हो जाती है। अगर आप Past को कुरेदना शुरू करते हो तो हमारा जो मन है वो एक जगह पर संतुष्ट नहीं होता। फिर हमें यूँ लगता है कि मेरा जो पार्टनर है वो मुझसे कुछ इन्फॉर्मेशन छुपा रहा है, वो मुझे पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा। और जो आपका सामने वाला पार्टनर है उसको ऐसा लगता है कि मैंने थोड़ा बताया, अब इनके मन में और जानने की इच्छा हुई, ये और ज़्यादा पूछेंगे तो हो सकता है हमारा रिलेशनशिप है वो ख़राब हो जाए। इसके चक्कर में आपका जो सामने वाला पार्टनर है वो उस रिलेशनशिप को बचाने के चक्कर में कुछ इन्फॉर्मेशन फिल्टर करके हमें बताने लग जाता है। और जब वो फिल्टर करके बताता है हमें यूँ लगता है कि शायद कुछ और कुछ गड़बड़ है जो वो मुझे नहीं बता रहा। तो यहां पर इस चीज को विशेष तौर से ध्यान रखिएगा कि अगर आपका पार्टनर जितना आपको बता देता है उसके ऊपर भरोसा रखिए और उसके बाद में और ज्यादा कुरेदने की कोशिश ना करें। अगर आपका पार्टनर अप-, आपको चला के बताता है, अपनी तरफ से बताता है, अपनी मर्जी से बताता है तो ठीक है, लेकिन हम अपनी तरफ से किसी भी तरह, प्रकार का फोर्स नहीं करेंगे, किसी भी तरह से उसको प्रेशराइज नहीं करेंगे और ज़्यादा कुरेदने की कोशिश नहीं करेंगे, नहीं तो ये हमारे रिलेशनशिप को ख़राब कर सकता है, स्पॉइल कर सकता है। तो इन तीन चीज़ों को विशेष तौर से ध्यान रखिएगा अगर आप नए नए कमिटेड हो रहे हैं, नए नए रिलेशनशिप में आ रहे हैं, नई नई आपकी शादी हो रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।